इस वीडियो में हमें इसे इंटीग्रेट करना है और ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है, तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, let I equals to, okay. तो बेसिकली हमें करना क्या है, ये जो डिनोमिनेटर है इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो ये है हमारे पास x प्लस, देखो x square plus two x plus two. कैसे परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं, ये x लिखा, जो ये साइन है वो यहाँ पे लगाओ, प्लस है तो प्लस लगाएंगे, और जो भी यहाँ पर लिखा है उसका हाफ ही आ जाता है, उसका स्क्वायर लगाओ। अब हम यहाँ पर जो भी लिखते हैं उसका स्क्वायर माइनस कर दो, ये टू एज इट इज़ आ गया है। और इस तरह से हमने माइनस वन का स्क्वायर वन होता है, टू में से वन माइनस हुआ तो बेसिकली ये आ जाएगा, यानी x plus one square plus one square ये है। तो इसका ये मतलब है कि जो आई है ये हो जाएगा integration d x upon x plus one square plus one square. यहाँ आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप x प्लस वन को टी पुट करो, इससे क्या आ जाएगा, इससे d x equals to d t आ जाएगा, और जो आई है वो आ जाएगा इंटीग्रेशन डी टी अपॉन, और ये हो जाएगा t square plus one square. और आपको ये पता होगा कि ये फॉर्मूला होता है टेन इनवर्स का, है ना, यानी वन अपॉन ए, तो ए तो वन ही है तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये सिंपली टेन इनवर्स टी आ जाएगा और प्लस सी, और यहाँ पर जो टी है इसको वापस रख देंगे हम x प्लस वन। तो जैसे कि मैं कह रहा था, एक तो ये तरीका है कि इसको टी पुट करो, दूसरा ये है कि आप डायरेक्ट ये लिख दो, सीधा आप स्टेप इसके बाद ये स्टेप लिख सकते हैं। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ, क्योंकि x का कोएफिशिएंट वन है, ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, बार बार इसलिए बताता हूँ जिस आई I mean mean, जिससे कि आपको ये बिल्कुल ध्यान में रहे। X का कोएफिशिएंट वन है, इसलिए हम इसको हमारा अगर हम इसे टी पुट नहीं भी करते तो भी हम काम चला सकते हैं, डायरेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, यहाँ पर आप देखें तो ऑप्शन बी करेक्ट है, ठीक है।